Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर फोर्टीन है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। सो लास्ट एपिसोड के एंड में हमने देखा था यूरिम बोल रही थी जुंगो के बारे में, ये भी तो मेरी खूबसूरती के ऊपर मरने नहीं लगा है। बेचारी यही सोचते सोचते अंदर आती है तो देखती है गोंगचन की तो तबीयत खराब हो रही थी। वो बोलती है तुम्हें क्या हुआ है? गोंगचन बोल रहा था इंडाइजेशन हुआ है। यूरिम बोलती है तुम्हें तो इंजेक्शन से भी डर लगता है, तो क्या मैं तुम्हारे ऊपर वो निडल वाली टेक्निक आजमाऊं? गोंगचन डर रहा था, लेकिन यूरिम बोलती है अब ये तो करना ही पड़ेगा। गोंगचन हाँ बोल देता है। यूरिम उसका इलाज कर रही थी, लेकिन वो उससे बात भी कर रही थी। क्या दादाजी जैसा चाहते हैं जुंगवो और मैं अगर हम एक साथ आ जाते हैं तो क्या तुम्हें कोई फ़र्क पड़ेगा? गोंगचन बोलता है अगर दादाजी चाहते हैं तो मेरे पास कोई चॉइस भी नहीं है। यूरिम बोलती है तो क्या मैं जुंगवो से शादी कर लूँ? गोंगचन हैरान होता है, तभी यूरिम उसके सुई घुसेड़ देती है। यूरिम कहती है चलो मेरे शौक देने की टेक्निक काम आ गई। वैसे मैं तुम्हें बता दूं, मेरा कोई भी प्लान नहीं है जुंगवो को इन सब चीज़ों के बीच में लाने का। वैसे ही सिचुएशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो तुम चिंता मत करो। गोंगचन उससे बोलता है यूरिम अगर तुम सच में जुंगवो को पसंद करती हो और सिचुएशन को लेकर के डर रही हो तो मैं उससे बात कर सकता हूँ। यूरिम कहती है कि सच में मेरा भाई बनने की कोशिश कर रहे हो, यहाँ पे कोई भी नहीं है तो तुम अपनी एक्टिंग बंद कर सकते हो। गोंगचन उसके सिर पे हाथ फिरा के कहता है यूरिम जब तक तुम मेरे साथ हो मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा। यूरिम तो वहाँ से चली ही जाती है और गोंगचन कह रहा था वाकई इससे मुझे दर्द हुआ था। वहीं दूसरी तरफ सियों को दिखाया जाता है। गोंगचन उससे बात नहीं कर रहा था इसलिए वो अलग परेशान थी, इसलिए अब वो गोंगचन को बात करने के लिए बुलाती है। ये तो लगी हुई थी गोंगचन को मनाने के लिए, लेकिन गोंगचन सीधी सिंपल भाषा में इससे बोल देता है तुम अभी अपने टूर्नामेंट पे ध्यान दो और किसी चीज़ को ध्यान देने की जरूरत नहीं है। मतलब गोंगचन का अभी कोई भी इरादा नहीं था सियों के साथ चीज़ें सही करने के लिए। इसी तरफ यूरिम दादाजी के साथ एक्सरसाइज करके आई थी और दादाजी उससे बोल रहे थे अब तुम जुंगवो के साथ एक्सरसाइज करने जाया करना, और वो गोंगचन को रोक करके कहते हैं जाओ यूरिम को जा करके सामान दिलवा लाओ। गोंगचन हाँ बोल देता है। और वो यूरिम को शॉपिंग करवाने के लिए लेके गया था और यूरिम से पूछ रहा था कि तुम सच में जुंगवो के साथ एक्सरसाइज करने जाओगी? यूरिम बोलती है एक्सरसाइज करना तो अच्छा होता है। गोंगचन बोलता है तुम्हें सच में मज़ा आएगा ना उसके साथ एक्सरसाइज करके, तुम खुश दिख रही हो। यूरिम बोलती है मैं खुश हूँ या ना हूँ तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है, क्या तुम जेलिस हो रहे हो? अब ये बंदा जेलिसी में यूरिम को आजकल के ट्रैक सूट भी नहीं खरीदने देता, बाबा आदम के ज़माने का ट्रैक सूट दिलवा देता है। और उसके बाद उसके सिर पे ही मार मार के रैकेट चेक करने लगा था, तो यूरिम भी बॉल उसके सिर पे मार के चेक कर लेती है और कहती है बराबर चल रही है। गोंगचन तो उसे घूर के देखता ही रह जाता है। अगले सीन में यूरिन और जुंगवो एक्सरसाइज करके वापस आ रहे थे। अभी आंटी जे इन्हें साथ में देख लेती हैं, बस पहुंच जाती हैं पूछने के लिए तुम दोनों साथ में क्या कर रहे हो। जुंगवो बोलता है बस एक्सरसाइज करके आ रहे हैं। आंटी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। यूरिम से बोलती हैं अब जब मिल ही गए हैं हम दोनों तो चलो एक साथ कॉफ़ी पी लेते हैं। जुंगवो जाने की बात कर रहा था साथ में, लेकिन आंटी उसे काम से भेज देती हैं। और अब बस एक टिपिकल लड़के की माँ की तरह वो यूरिम को धमकाने लगी थी कि तुम्हारी तो एजुकेशन भी ढंग की नहीं है, तो मेरे लड़के के आसपास क्यों भटकती रहती हो। माना वो सब लड़कियों को अच्छे से ट्रीट करता है, लेकिन कृपया करके तुम उससे दूर ही रहना। ये टेंशन वाला माहौल दूर से गोंगचन ने देख लिया था।
वो चला जाता है यूरिम के पास और उसे कहता है, यूरिम तुमने मेरा बहुत इंतजार किया, चलो हमें जाना है। आंटी कहती है कि तुमसे मिलने आई थी। गोंगचन हाँ बोलता है। आंटी कहती हैं ये बार बार कंपनी में क्यों आती है? गोंगचन बोलता है क्योंकि उसके ग्रैंडफादर की कंपनी है और मैं भी यहाँ पे काम करता हूँ। तो अब हमारी यूरिन यहाँ से जाते जाते हुए आंटी के ऊपर पानी गिरा देती है और अभी उन तो उनसे सॉरी बोल रही थी, लेकिन बाहर आने पे गोंगचन उससे बोलता है ये तुमने जानबूझ के किया था। यूरिम कहती है तो अब तुम भी होशियार हो चुके हो। अब आगे गोंगचन अपने रूम में काम कर रहा था, पर यूरिम इधर से उधर घूम के उसका ध्यान भटकाने की पूरी कोशिश कर रही थी। जिन उससे मना भी करता है तब यूरिम देख लेती है वो इन्वेस्टिगेशन वाले पेपर। गोंगचन उससे कहता है ये तुम्हारा काम नहीं है। यूरिम बोलती है इसका मतलब तुम अपनी रियल कज़न को ढूंढ रहे हो, चलो अच्छा है फटाफट से उसे ढूंढ लो ताकि फिर मैं इस जॉब से छूट जाऊँ। और गोंगचन तो मनी मन सोच रहा था रियल कज़न तो ऑलरेडी ही मर चुकी है। गोंगचन बोलता है क्या इसका मतलब तुम दादाजी के लिए यहाँ पे नकली कज़न बन के तब तक के लिए रुक जाओगी? यूरिम बोलती है हाँ, जब तक तुम रियल कज़न नहीं ढूंढ रहे हो मैं यहाँ रुक सकती हूँ, लेकिन मुझे मेरी सैलरी में इंक्रीज चाहिए। वहीं दूसरी तरफ सेक्रेटरी का अभी भी रियल कज़न ढूंढने वाला अभियान चालू था और इसी बीच में जुंगवो को ये चीज़ पता भी चल जाती है कि रियल कज़न ऑलरेडी ही मर चुकी है। वो इस बात से हैरान था। दूसरी तरफ यूरिम खिड़की से 63 बिल्डिंग को देख करके कह रही थी, गोंगचन मैं इस 63 बिल्डिंग से अगली बार तुम्हें देखूंगी तो तुम खिड़की से मुझे हाई करना। गोंगचन कहता है तुम्हें 63 बिल्डिंग लगता है कुछ ज़्यादा ही पसंद है। यूरिम बोलती है हाँ, क्योंकि जब भी मैं उदास होती हूँ या किसी सिचुएशन से भागना चाहती हूँ तो मैं उसके टॉप पे चल जाती हूँ, दूर भागने से तो अच्छा है कि ऊपर ही चल जाओ। वो गोंगचन से बोलती है अगर आगे तुम्हारे पास कोई ऐसी सिचुएशन आए तो तुम कहीं दूर मत भागना, तुम बस उसी टॉप पे चल जाना। अब आगे ये दोनों ऑफिस से बाहर जा रहे थे तभी यूरिम गोंगचन को चिढ़ा रही थी तो गोंगचन भी उसके साथ मस्ती करने लगता है और इन दोनों को इतने पास में जुंगवो देख लेता है। इसकी टाइमिंग हमेशा ही गलत होती है। खैर अब तीनों साथ में ही थे और यूरिम ब्रेड लेने के लिए गई थी तभी गोंगचन जुंगवो से बोल रहा था अगर तुम यूरिन के साथ होना चाहते हो तो पहले तुम अपनी मॉम से परमिशन लो। तो जुंगवो बोलता है कि हाँ मैं अपनी मॉम से परमिशन लूंगा और अब से यूरिम को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो जुंगवो बोलता है तुझे कुछ ज़्यादा चिंता नहीं है यूरिम की? गोंगचन हाँ बोलता है। जुंगवो बोलता है हाँ मैं तो भूल गया वो तेरी कज़न है। कज़न वर्ड तो बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था इस समय गोंगचन को। वो जाकर के यूरिम की फ़ोटो भी डिलीट करने लगता है उसके फ़ोन से। वहीं दूसरी तरफ दादाजी खुश हो रहे थे कि चलो जुंगवो तो पसंद करता है यूरिम को, अब हम उसकी मॉम को मनाने की कोशिश स्टार्ट करते हैं। आंटी अंकल बोल रहे थे उन्हें मनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, पर आंटी बोलती हैं इस बार तो मैं इसे मना के रखूंगी यूरिम के लिए। तो आंटी बी का मिशन स्टार्ट हो जाता है आंटी जे को मनाने के लिए, यूरिम और जुंगवो की शादी के लिए। वो काफ़ी अलग अलग तरीके करती हैं और पूरा खर्चा भी कर देती हैं। जे तो मानने को तैयार ही नहीं थी। फिर तो आंटी बी भी उन्हें टशन देके वहाँ से आ ही जाती हैं। इस ना से दादाजी को काफ़ी बुरा लगता है। वहीं दूसरी तरफ सियूं उसे एक भी बार गोंगचन ने फ़ोन नहीं किया था और ये मैडम इसी बात से परेशान हो रही थी। आगे ये जुंगवो से मिलती है, उससे कह रही थी यूरिम और गोंगचन के साथ एक डिनर ऑर्गेनाइज करने के लिए। जुंगवो बोलता है अचानक से ये डिनर क्यों करना है तुम्हें? सियुंग बोलती है क्योंकि ओपा मुझसे बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन तुम दोनों साथ में होगी तो मैं उनसे बात कर पाऊंगी। पर जुंगवो तो मुंह पे मना कर देता है, कहता है मेरे को ऐसे डिनर करने की अभी कोई भी इच्छा नहीं है। वहीं दूसरी तरफ आंटी और अंकल की वेडिंग रिंग लानी थी तो यूरिम बोलती है मैं ले आऊंगी। और उसके बाद गोंगचन बोलता है ठीक है मैं इसकी हेल्प कर दूंगा। आगे ज्वेलरी शॉप पे जुंगवो भी गया था उसकी मॉम की रिंग लेने के लिए। वो वहाँ से जा रहा था तो ये दोनों लोग वहाँ पे पहुँच जाते हैं। जुंगवो ने इनकी आवाज़ सुन ली थी।
वहीं दुकानदार यूरिम और गोंगचन से बोलता है, आज लकी कपल्स को यहाँ पे कपल रिंग दी जा रही है, तो आप भी अपनी कपल रिंग चूज कर लीजिए। दुकानदार बोलता है, आप लोग कपल ही है ना? गोंगचन या कुछ बोलने जाए उससे पहले यूरिम बोलती है, क्या दोनों के लिए रिंग फ्री में है? दुकानदार हाँ बोलता है। यूरिम बोलती है, चलो चलो हनी अपनी कपल रिंग चूज कर लो। और तो और रिंग चूज करने के बाद यूरिम ने गोंगचन को पहना भी दी थी। खैर ये तो दुकानदार से बोल के जाते हैं हम अपनी शादी की रिंग भी यहीं से खरीदेंगे। अब आगे जाने पे यूरिम गोंगचन से बोलती है, चलो चलो अब मेरी रिंग निकाल के वापस करो। गोंगचन बोलता है, नहीं वो रिंग तो मेरी है, मैं वापस नहीं करूंगा। इन दोनों के बीच में इसी बात पे झगड़ा होने लगता है और यूरिम रिंग को उससे छीनने लगी थी, पर इन्हें ऐसे जुंगवो देख लेता है और अब जुंगवो भी डिसाइड कर लेता है और सियोंग से बोलता है, ठीक है मैं उस डिनर पे इन दोनों को लेके आ रहा हूँ। और फिर वो पीछे पीछे इनके चला जाता है। जुंगवो जैसे ही इन दोनों के पास पहुंचता है वैसे ही गोंगचन ने उसकी रिंग उतार करके यूरिम को वापस कर दी थी। अब जुंगवो इनसे साथ में डिनर पे चलने के लिए कहता है। डिनर पे आने के बाद भी ये तो सियोंग का फुल सपोर्ट कर रहा था। गोंगचन से बोलता है, सियोंग ने मुझसे कहा था तुम मुझसे बात नहीं कर रहे हो, तो ये अच्छा मौका है तुम मुझसे बात करो और तुम उसे पहले प्रपोज करना, ना कि सियोंग। सियोंग भी मौके पे चौका मार रही थी गोंगचन को बनाने का। यूरिम से बर्दाश्त नहीं होता, वो खड़े होकर बोलती है, आंटी के पास मुझे अब जाना चाहिए। वो जाने लगी थी तो जुंगवो उसका हाथ पकड़ के कहता है, चलो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। और जाते जाते भी गोंगचन से बोल के जाता है, तुम आराम से सियोंग की सारी बातें सुन के गलतफहमी को सुलझा लेना। अब इनके जाने के बाद सियोंग गोंगचन से बात करना स्टार्ट करती है तो गोंगचन उससे बोलता है, हाँ आज हमें सारी बातें कर ही लेनी चाहिए। वहीं दूसरी तरफ यूरिम गुस्सा हो गई थी जुंगवो से। जुंगवो उसका हाथ पकड़ के कहता है, यूरिम I am sorry, मुझे माफ़ कर दो। और यूरिम कह रही थी, तुमने ये सब कुछ इसलिए किया था ताकि तुम मुझे मेरी जगह दिखा पाओ, तो समझ में आ गई है मुझे। अब यहाँ से यूरिम जाने लगती है तो जुंगवो उससे रोक के बोलता है, तुम क्यों मेरी बात नहीं मान लेती हो, क्यों तुम अपने आप को इतना हर्ट कर रही हो? मैं तुम्हारे लिए चीज़ें आसान कर सकता हूँ, तुम क्यों नहीं मुझे एक चांस दे के देखती हो? यूरिम बोलती है, मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मैं प्यार के बारे में झूठ नहीं बोल सकती हूँ। जुंगवो बोलता है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये मेरी तरफ से एक झूठ नहीं होगा, मेरी तरफ से ये सच है। अब यूरिम हैरानी से उसे देखती है। वहीं दूसरी तरफ जुंगो की मॉम दादाजी के पास पहुंच गई थी और वो कह रही थी कि मैं जुंगो और यूरिम का रिश्ता बिल्कुल भी नहीं कर सकती हूँ। दादाजी बोलते हैं, तुम्हें तो पता है यूरिम मेरी पोती है। आंटी बोलती हैं, हाँ ये मुझे पता है, लेकिन उस लड़की की परवरिश कहीं और हुई है और मैं उस लड़की को अपने जुंगो के लिए एक्सेप्ट नहीं कर सकती हूँ। वहीं दूसरी तरफ सियोंग गोंगचन से बोल रही थी, ओपा मैं समझ सकती हूँ आप बिजी होंगे इसीलिए आपने मुझे कॉल नहीं किया था। तो गोंगचन बोलता है, नहीं मैं बिजी नहीं था, असल बात तो ये है कि तुम मेरे दिमाग में आई ही नहीं, इसलिए मैंने तुम्हें कॉल नहीं किया। सियोंग कहती है, ओपा आप क्या कह रहे हैं? गोंगचन बोलता है, सियोंग मैं तुमसे साफ साफ कह रहा हूँ, तुमसे प्यार नहीं करता। सियोंग अभी भी अपने आप को झूठी होप दे रही थी तो गोंगचन उससे बोलता है, मैं तुम्हें कुछ भी गलत होप नहीं दे सकता सियोंग, मैं बस तुम्हारे लिए यही कर सकता हूँ। वहीं दूसरी तरफ जुंगवो का ऐसा कन्फेशन सुन के यूरिम हैरानी से जा रही थी तो जुंगवो उससे बोलता है, तुम और गोंगचन तो वैसे एक दूसरे के फेक कजन हो। यूरिम बोलती है, तब तक जब तक उसकी रियल कजन वापस नहीं आती। तो जुंगवो बोलता है, वो नहीं आएगी क्योंकि वो है ही नहीं, वो मर चुकी है। ये सच सुन के तो यूरिम बहुत ज़्यादा ही हैरान हो गई थी। वहीं दूसरी तरफ दादाजी की बहुत ज़्यादा तबीयत बिगड़ने लगी थी, जो भी आंटी जी ने उनसे कहा था ये सब कुछ सोच सोच करके।
वहीं यूरिम भी शौक होकर के अभी तक बैठी हुई थी। जब गोंगचन वहाँ आता है तो वो उसे पूछ रहा था, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? वो सीधे गोंगचन से बोलती है, चलो मेरे साथ, मुझे तुमसे बात करनी है। बाहर आते ही गोंगचन से कह रही थी, आज घर जाते ही सबको बता देना कि मैं वापस जा रही हूँ, तुम नहीं बताओगी तो मैं बता दूंगी। गोंगचन बोलता है, आखिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो यूरिम? यूरिम बोलती है, क्योंकि तुमने, तुम्हारे दोस्तों ने, तुम्हारी फैमिली ने मेरा जीना मुश्किल कर दिया है। अब मुझसे ये झूठ बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मेरा दम घुटने लगा है यहाँ पे, मैं वापस अपनी ज़िंदगी में जाके पहले की तरह जीना चाहती हूँ। गोंगचन कहता है, तुम्हें क्या लगता है मेरे लिए झूठ बोलना आसान है? बहुत मुश्किल है तुम्हें अपनी कज़िन के तरीके से देखना, कम से कम दिन में सौ बार मुझे अपने आप को समझाना पड़ता है। गोंगचन कुछ आगे बोले तभी उसके पास कॉल आ जाती है कि दादाजी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अब दोनों के दोनों घबराहट में दादाजी के पास पहुंचते हैं। उनकी तबीयत वाकई बहुत ख़राब थी। वो यूरिम के लिए गिल्टी महसूस कर रहे थे। यूरिम और गोंगचन यहाँ पे रोने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ जुंगो अपनी मॉम को डांट रहा था कि अगर आइंदा से आपने यूरिम के खिलाफ ऐसी बात की तो अगली बार आपका बेटा होगा हॉस्पिटल बेड पे। वहीं दादाजी गोंगचन से कह रहे थे, तुम यूरिम का ध्यान अच्छे से रखना, अब मेरे से नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे यूरिम भी बहुत इमोशनल हो गई थी। नेक्स्ट डे सेक्रेटरी गोंगचन से बोल रही थी, सर होटल एनिवर्सरी नज़दीक आ रही है, अब हमें क्या करना चाहिए? वहीं दूसरी तरफ यूरिम अपने आप को हिम्मत देने के लिए सिक्सटी थ्री बिल्डिंग पे जा रही थी। वहीं दूसरी तरफ गोंगचन वो भी यूरिम की बात याद करके सिचुएशन से भाग नहीं रहा था, वो भी सिक्सटी थ्री बिल्डिंग पे ही जा रहा था। यूरिम ऊपर पहुंचने के बाद गोंगचन को कॉल करती है, गोंगचन चलो अपनी खिड़की पे आके हाथ हिलाओ, मैं सिक्सटी थ्री बिल्डिंग पे हूँ। गोंगचन लिफ्ट में था फिर भी हाथ हिला रहा था। यूरिम उससे बोलती है, सच कहूँ तो तुम मुझे बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हो। यूरिम गोंगचन से बोल देती है, जब तक तुम्हारी कज़न नहीं मिलती है तब तक मैं तुम्हारी कज़न बन के रहूँगी। गोंगचन कहता है कि सच में? यूरिम बोलती है हाँ, मेरी पेमेंट बढ़ानी पड़ेगी और मेरे लिए स्वीट पोटैटो लाने पड़ेंगे। गोंगचन ओके बोल देता है। यूरिम फ़ोन रखने के बाद बोल रही थी, और मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ गोंगचन। अब आगे कुछ ऐसा होता है कि यूरिम बिल्डिंग से नीचे जा रही थी और गोंगचन ऊपर पहुँच चुका था। ऊपर आने के बाद वो यूरिम को ढूंढता है, लेकिन अब तो यूरिम उसे नहीं मिलती है और उसे लगता है ये भी यूरिम का एक झूठी था। पर यूरिम तो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो रही थी। वहीं जब वो घर पे पहुंचती है तो गोंगचन उसके लिए स्वीट पोटैटो पहले से ही लाया हुआ था। वो यूरिम को देता है और उसे बोलता है, क्या तुम सच में सिक्सटी थ्री बिल्डिंग पे गई थी? यूरिम हाँ बोलती है। गोंगचन को अभी भी यकीन नहीं हो रहा था। वो उसे कहता है, तुम जल्दी जल्दी मत खाना वरना खाना अटक जाएगा। यूरिम बोलती है, ठीक है कज़न। जिन हैरानी से देखता है। यूरिम बोलती है, अब जब ये ब्रदर सिस्टर वाला रिलेशनशिप निभा ही रहे हैं तो मैं तुम्हें कज़न ही बुलाऊंगी। गोंगचन को ये कज़न सुनना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। अब अगली सुबह यूरिम उठती है और उसकी असली मुसीबत तो अब चालू होती है। आंटी उससे बोलती हैं, गोंगचन सो रहा है, जाओ अपने कज़न को उठा के लेके आओ। अब यूरिम को ना चाहते हुए उसके रूम में जाना पड़ता है। वो धीरे धीरे से उसे हिला रही थी, गोंगचन अब उठ भी जाओ। गोंगचन तो पीछे खड़ा था। वो यूरिम से बोलता है, तुम क्या कह रही हो यूरिम? यूरिम तो घबरा के फिर से केकड़ी की तरह जाके उसके बेड पे ही चिपक जाती है।
फिर उठ के बोलती है, ये मेरी आदत हो गई है, इसलिए फिर से जाके गिर गई, माफ़ कर दो। शर्मिंदगी में उल्टे पाँव ही भाग जाती है और गोंगचेन इसकी हरकतों पे हंस रहा था। अब आगे गोंगचेन अपनी टाई सही कर रहा था तो अंकल यूरिम से बोलते हैं, जाओ अपने कजिन की टाई सही कर दो। अब यूरिम को ना चाहते हुए उसकी टाई सही करनी पड़ती है। गोंगचेन तो खुश हो रहा था पर यूरिम तो उसका गला ही दबा देती है और अब आगे बैठ के सोच रही थी, भला मैं इसकी कजिन की एक्टिंग अब कैसे कर पाऊंगी। फिर वो रियल भाई बहन जोकी और जिनी को देखती है कि वो आपस में कैसे रह रहे हैं और फिर अपनी इमेजिनेशन में सोचने लगती है कि वो गोंगचेन के साथ ऐसे रहा करेगी, लेकिन उसकी इमेजिनेशन कुछ ज़्यादा ही भयानक हो जाती है और अपने आप को समझा रही थी, नहीं नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। ये दोनों भाई बहन भी देख रहे थे कैसे हुआ क्या है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन ही भी कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही आप सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।